रेसिपी देखने के बाद वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और साथ ही इस बेल को ज़रूर दबाइए ताकि आप मेरी आने वाली किसी भी वीडियो को मिस ना कर पाएँ। और ये बिल्कुल फ्री है, इसके आपको कोई भी चार्जेस नहीं लगेंगे। हेलो फ्रेंड्स, मेरा नाम मोनिका त्यागी है और एक बार फिर आप सभी का स्वागत है monika's kitchen में। तो आज मैं आपके साथ ठेकुआ की रेसिपी शेयर करने वाली हूँ। ठेकुआ बिहार की बहुत ही फेमस रेसिपी है और इसे बिहार के अंदर छठ पूजा के दिन बनाया जाता है। और जिस तरीके से आज मैं आपको ठेकुआ बनाना बताऊंगी तो आपका ठेकुआ है बहुत ही क्रिस्पी बनकर तैयार होगा। मैं तो बल्कि आपको ये कहना चाहूँगी कि इस तरीके का ठेकुआ आपने पहले कभी नहीं खाया होगा, तो प्लीज़ आप मेरे तरीके से इस ठेकुआ की रेसिपी को एक बार ज़रूर ट्राई कीजिए। और अगर आपको आज की रेसिपी पसंद आए तो प्लीज़ इसे अपने दोस्तों के साथ भी शेयर करें। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं बहुत ही स्वादिष्ट और आसान ठेकुआ की रेसिपी को। सबसे पहले हम देख लेंगे कि इसे बनाने के लिए हमें किन किन सामग्रियों की आवश्यकता होगी। तो ठेकुआ बनाने के लिए मैंने यहाँ पर तीन चौथाई कप गेहूं का आटा लिया है। अगर इसे वेट में लेंगे तो ये सवा सौ ग्राम है। मैंने हर चीज़ को किचन स्केल पर तोल कर लिया है। आप कप से भी इसका मेजरमेंट कर सकते हो या फिर आप चाहें तो इसे ग्राम्स में ले सकते हैं। और यहाँ पर मैंने 90 ग्राम ये सूजी ली है, बारीक वाली सूजी है मेरे पास। अगर इसे कप से लिया जाए तो ये आधा कप सूजी है। और यहाँ पर मैंने 50 ग्राम पिसी हुई चीनी ली है। अगर इसे कप से लेंगे तो ये आधा कप से थोड़ा कम चीनी है यहाँ पर। आप इससे ज़्यादा चीनी इसके अंदर ना डालें, एकदम परफेक्ट मिठास इससे आएगी इसके अंदर। लेकिन अगर आप इससे ज़्यादा चीनी इसके अंदर डाल देंगे तो आपका जो ठेकुआ है वो कढ़ाई के अंदर डालने पर फट जाएगा। और यहाँ पर मैंने 40 ग्राम इसके लिए देसी घी लिया हुआ है। और ये मैंने यहाँ पर डेढ़ बड़ा चम्मच सूखा हुआ नारियल लिया है, जिसे कि मैंने छोटे छोटे टुकड़ों में काट लिया है। बहुत ही अच्छा टेस्ट इससे ठेकुए के अंदर आता है। एक बड़ा चम्मच सौंफ, सौंफ को मैं हल्का दरदरा सा पीस कर इसके अंदर ऐड करूंगी। आप चाहें तो इलायची पाउडर भी डाल सकते हो। यहाँ पर मैंने पांच बादाम लिए थे, बादाम को भी मैंने इसी तरीके से छोटे टुकड़ों में काट लिया है। और ये यहाँ पर मेरे पास थोड़ी मूंगफली रखी हुई थी, रोस्टेड मूंगफलियाँ हैं, ये मैं इसके अंदर ऐड करूँगी। इसको भी मैंने इसी तरीके से छोटा छोटा काट लिया है। आप चाहें तो इसके अंदर काजू डाल सकते हो या फिर आप चाहें तो किशमिश डाल सकते हो, लेकिन मैं तो आपको सजेस्ट करना चाहूँगी कि भाई आप सब यहाँ पर अवॉइड कर दीजिए। बादाम, काजू आप सब कुछ अवॉइड कर सकते हैं, लेकिन आप इसके अंदर सूखा हुआ नारियल काट कर डालिए, साथ ही में आप इसके अंदर ये मूंगफलियाँ डालिए तो बहुत ही अच्छा टेस्टी आपका ठेकुआ बनकर तैयार होगा और साथ ही आपको ये सस्ता भी पड़ेगा। और यहाँ पर मेरे पास ये सवा सौ एम एल का कप है, जिसे कि मैंने पूरा ऊपर तक भर कर लिया हुआ है दूध से। और ये ठंडा दूध है मेरे पास। मैं इसका डो लगाने के लिए दूध का इस्तेमाल करूंगी, लेकिन अगर आप चाहें तो इसका डो लगाने के लिए पानी का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। लेकिन दूध से अगर आप इसका डो बनाएंगे, इसका आटा अगर आप दूध से लगाएंगे तो बहुत ही टेस्टी आपका ठेकुआ बनकर तैयार होगा। और यहाँ पर हमारे पूरा दूध इस्तेमाल नहीं होगा, जितना दूध मैं इसके लिए इस्तेमाल करूंगी तो मैं आपको पूरा यहाँ पर मेजरमेंट बताऊंगी।
अगर आप मेरी इसी तरह की सभी स्वादिष्ट रेसिपीज़ को देखना चाहते हैं, इसके लिए आप मेरी वीडियो के नीचे सैरो पर क्लिक कीजिए। नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स खुलेगा और आपको एक लिंक नजर आएगा। इस लिंक पर क्लिक करके आप मेरी सभी रेसिपीज़ को आसानी से देख सकते हैं। तो चलिए अब इसका डो लगा लेंगे। डो लगाने के लिए सबसे पहले एक मिक्सिंग बाउल के अंदर ये आटा डाल दें, साथ ही इसके अंदर ये सूजी डाल दें और अब इसके अंदर ये पिसी हुई चीनी डाल देंगे, कटा हुआ बादाम डाल देंगे, सौंफ डाल देंगे, सूखा नारियल और अब इसके अंदर जाएगी ये मूंगफली। अब इन सभी को डालकर हम इसके अंदर अच्छे से मिक्स कर लेंगे और अब हम इसके अंदर यहाँ पर ये घी डाल देंगे। अब घी डालने के बाद इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे और इसे अच्छे से मिक्स करने के बाद आप इसे इस तरीके से मुट्ठी से बाइंड करके चेक कीजिए। अगर ये एक लड्डू की फॉर्म में आ जाए तो आप समझ सकते हैं कि आपका जो आटा है वो डो लगाने के लिए एकदम परफेक्ट है। बस इससे ज़्यादा मोइन आपको इसके अंदर नहीं डालना है। अब हम इसके अंदर थोड़ा थोड़ा दूध ऐड करेंगे और इसका एक सख्त डो बनाकर तैयार कर लेंगे। दूध आप इसके अंदर थोड़ा थोड़ा करके ही डालिए। ये देखिए एकदम सख्त आटा मैंने लगाकर तैयार कर लिया है। अब इस आटे को मैं पाँच मिनट के लिए रेस्ट पर छोड़ दूंगी। और यहाँ पर आप देख सकते हैं कि इस आटे को लगाने के लिए मैंने टोटल 50 ml दूध का इस्तेमाल किया है। पूरा एक कप दूध था और आधा कप भी दूध हमारा इसके लिए इस्तेमाल नहीं हुआ है। अब डो को रेस्ट करते हुए पाँच मिनट हो चुके हैं। तो अब इस तरीके से हम इससे पेड़ियाँ बनाकर तैयार करेंगे। ये देखिए इस तरीके से आप गोल पेड़ी बना लें और मैं इसे बिना सांचे के बनाने वाली हूँ, तो इसीलिए मैंने यहाँ पर एक फोग ली है और फोग से मैं इसके ऊपर इस तरीके से डिजाइन्स बना दूंगी और फोग से ही मैं इसके अंदर आपको यहाँ पर तीन चार तरीके के डिज़ाइन बनाना बताऊंगी। ये देखिए यहाँ पर हमारे ये दूसरा डिज़ाइन है। ये देखिए दूसरा ठेकुआ हमारा बनकर तैयार हो चुका है। और अब यहाँ पर मैं आपको ये तीसरा डिज़ाइन इसके ऊपर दिखाऊंगी। ये देखिए इस तरीके से आप चाहें तो डिज़ाइन बनाइए, जो भी तरीका आपको अच्छा लगे आप उसी तरीके से इसके ऊपर डिज़ाइन बनाकर तैयार कर सकते हैं। और अगर आपके ठेकुए के अंदर हल्की फुल्की दरारें आ जाती हैं तो इसमें कोई भी टेंशन की बात नहीं है, हल्की फुल्की दरारें ठेकुए के अंदर आ जाती हैं। तो बस ठीक इसी तरीके से हम सभी ठेकुआ बनाकर तैयार कर लेंगे। ये देखिए यहाँ पर मैंने सभी ठेकुआ बनाकर तैयार कर लिए हैं और आप देख सकते हैं मैंने साइड में थोड़ा सा डो बचा कर रखा हुआ है। ये मैंने यहाँ पर तेल को चेक करने के लिए बचा कर रखा हुआ है। ठेकुआ डालने से पहले हम इस डो को डालकर तेल को चेक करेंगे कि हमारा जो तेल है वो ठेकुआ को तलने के लिए एकदम परफेक्ट है कि नहीं है। ठेकुआ को तलने के लिए हमें तेल मीडियम गर्म चाहिए, बहुत ज़्यादा गर्म भी नहीं होना चाहिए और बहुत ज़्यादा ठंडा भी नहीं होना चाहिए। अगर आप बहुत ज़्यादा गर्म तेल लेंगे तो आपका जो ठेकुआ है वो ऊपर से जल जाएगा, बीच से कच्चा होगा। लेकिन अगर आप बहुत ज़्यादा ठंडा तेल लेंगे तो आपका जो ठेकुआ है वो तेल के अंदर ही फटना शुरू हो जाएगा, आप उसे आसानी से फ्राई नहीं कर पाएंगे। तो मैं आपको यहाँ पर सजेस्ट करना चाहूँगी कि मीडियम गर्म आपका तेल होना चाहिए और उसके अंदर आप इस तरीके से पहले डो डालकर चेक कीजिए। ये देखिए यहाँ पर आप देख सकते हैं कि जो हमारा डो है वो बिल्कुल भी नहीं फटा है, तो तेल हमारा एकदम परफेक्ट है।
अब इसके अंदर हम यहाँ पर ये ठेकुआ रख देंगे। ठेकुआ को इसके अंदर रखने के बाद गैस की फ्लेम को मीडियम रखेंगे और मीडियम फ्लेम पर ही हम इसको हल्का गोल्डन होने तक फ्राई कर लेंगे। ठेकुआ तेल में डालने के बाद बहुत ज़्यादा सॉफ्ट हो जाता है, तो जब भी आप इसे उलटते हैं तो सावधानी पूर्वक उलटिए, बहुत ही हल्के हाथों आप इसे उलटें। और जैसे ये हल्के गोल्डन हो जाएं उसके बाद आप इसको सावधानी पूर्वक ही यहाँ पर एक टिश्यू पेपर के ऊपर निकाल लीजिए। बस ठीक इसी तरीके से हम सभी ठेकुआ को फ्राई कर लेंगे। ठेकुआ को फ्राई करते हुए आप इसी बात का ध्यान रखिए कि गैस की फ्लेम को मीडियम रखिए। अगर आप लो रखेंगे तो आपके ठेकुआ फट जाएंगे और अगर आप हाई रखेंगे तो आपके ठेकुआ जो है वो ऊपर से जल जाएंगे और अंदर से कच्चे होंगे। तो एकदम परफेक्ट ठेकुआ आपके बनकर तैयार हो सकते हैं। और ठंडा होने के बाद ही आप इस ठेकुआ को सर्व कीजिए तो बहुत ही स्वादिष्ट आपका ठेकुआ बनकर तैयार हो जाएगा। अगर आपको आज की वीडियो ज़रा भी हेल्पफुल लगी है तो प्लीज़ नीचे लाइक बटन को ज़रूर दबाइए। साथ ही नीचे कमेंट बॉक्स में लिखकर मुझे बताइए कि आपको मेरी आज की रेसिपी कैसी लगी और इसी तरह की हेल्पफुल वीडियोस देखने के लिए जुड़े रहिए मेरे चैनल के साथ। तो फिर मिलती है एक नई रेसिपी के साथ, तब तक के लिए बाय। वीडियो देखने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।